इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियां।
रणबीर अपने पेरेंट्स के साथ मुंबई के पाली हिल बंगलो कृष्णा राज में रहा करते थे, लेकिन इश्क के चक्कर में उन्होंने अपना घर तो घर, अपने मॉम डैड से भी एक तरह से दूरी बना ली। कहां पुश्तैनी बंगले में आलीशान तरीके से रहा करते थे रणबीर और कहां नए बंगले की तलाश में दर दर भटकता रहा ये रॉकस्टार। आखिरकार रणबीर को नया आशियाना मिल ही गया। पाली हिल रोड बांद्रा ही वो जगह है जहां Ranbir Kapoor का नया आशियाना है। सुनने में आया है कि रणबीर ने एक अपार्टमेंट के तीन फ्लोर्स यहां खरीद लिए हैं। रणबीर ने नया घर तो खरीद लिया, लेकिन उसे रहने लायक बनाने के लिए घर के इंटीरियर का काम Katrina Kaif ही देख रही हैं।
तेरा होने लगा हूँ, खोने लगा हूँ, जब से मिला हूँ।
जाहिर है जिसको घर में रहना है तो घर तो उसी के हिसाब से बना होना चाहिए। रणबीर के घर को सजाने का जिम्मा कटरीना ने खुद उठाया है और कटरीना भी रणबीर के घर को अपना समझ पूरे घर को सजाने में जुटी हैं। ऐसे में जब कटरीना ने रणबीर का आशियाना सजाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा ही ली है तो लगता है अब ये लव बर्ड एक साथ एक ही घर में रहने का मन भी बना चुके हैं।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना।
नए घर में इतने चेंजेस होने वाले हैं कि इस रणबीर-कैट हाउस को तैयार होते होते अगला साल आ ही जाएगा और शायद ये वही साल है जब गॉसिप्स लगाई जा रही हैं कि रणबीर कटरीना शादी भी कर सकते हैं।
Shining in the setting sun like a pearl upon the ocean, come and heal me, oh heal me.
Shilpi Mishra के साथ Saurabh Sharma, Bhaskar news.